कि आप भी अपने जीवन की सारी परिशानिया दूर करना चाहते हैं और मा लक्षमी की क्रपा पाना चाहते हैं तो मार्ग से इसकी यानि अगहन की जो पूनिमा है उस दिन ये उपाय जरूर करें और इस स्वरल विधी से पूजा करेंगे तो आपको भगवान विश्नु और म इस पूनिमा को आपको जो भी आप काम करेंगे उसको 32 गुना फल में लेगा तो इस दिन आप जरूर पूजा करें मार्ग से इसकी जो पूनिमा उसका विशेश महत्त है इसे 32 पूनिमा भी कहा जाता है क्योंकि इसका जो फल है वो 32 गुना मिलता है हर पूनिमा तिथी का हि पूरिमा ने 2023 की वो माक्षिस की पूरिमा होगी तो वो होगी 26 दिसंबर को यानि कल मंगलवार को इस पूरिमा के दिन शुक्लियोग ब्रह्मयोग का शुप्छनयोग रहने वाला है दोनों ग्रहस्तु ग्रहों के बीच वृत रखने वाले विक्ति को भगवान विश्नु और माता लक्षमी और चंद्रमा की पूजा करने से ग्रोहों के जुद्दूस प्रभाव हैं उसमें आपकी कमी आएगी उस दिन अप चंद्रमा की भी पूजा होती है भगवान विश्नु और लक्षमी की पूजा होती है तो आईए सुब महुरत जान लेते हैं तो जो पूणिवा तिथी आरंभ होगी 26 दिसंबर 2023 को सुबा 5 बच कर 46 मिनट पर और रहेगी 27 दिसंबर सुबा 6 बच कर 2 मिनट तक उदिया तिथी होने के कारण पूणिवा 26 तारीक को होगी और वरत भी 26 तारीक को ही रखा जाएगा तो उस दिन आपको करना क्या है उस दिन आप ब्रह्म मोरत प्यानी सुबा में उठेंगे ज्यादा लेट तक नहीं उठना है आप किसी पवित्र नदीम यानि गंगा नदीम इसनान करें नहीं तो घर पर गंगा जल डाल कर ही इसनान करें इसके बाद आपको भगवान विष्णू की पूजा करनी है तो भगवान विष्णू को पीला कलर बहुत ही पितामबर धारी है उनको हर चीज पीला कलर की बहुत ही पसंद है उस दिन आपको माता लश्मीर भगवान विष्णू की पूजा करना है इस प्रकार से हम पूजा करते हैं, धूब, दीब, भोग, नवे, सारी चीजों से हम उने पूजा करेंगे, साथ में उस दिन आपको कथा पढ़नी और सुननी जरूर चाहिए, इसको बहुत ही सुब माना गया है, भगवान विश्णों के साथ आपको लक्ष्मी माता की क्रपा अवस्य मिलेगी, इस दिन लक्ष्मी नारायन की विद्वत पूजा करने से घर में खुशाली और शुक्षंबत्ती बनी रहती है, क्योंकि इस दिन आप जो भी काम करेंगे, उसको आपको 31 गुना इस दिन आप जरूर अपनी जरूर काम करें, जरूर पूजा करें, कथा ने जरूर उस दिन, इसके इलावा आपको मार्ग शिष्ट पूनिमा की दिन तुलसी की जड़ की मिट्टी से पवित्र नदी में स्रांड करने से माता लश्मी और भगवान विष्णों की कृपा प्राप्त होती है, इस दिन किये गए दान बाकी पूनिमा की तुलना में 32 अधिक फलदाई होता, इसलिए इसे 32 पूनिमा भी कहा जाता है, तो आईए जाल देतें बहुत ही सरल पूजा विधी, मार्ग शिष्ट पूनिमा की दिन सुबा उटकर भगवान का ध्यान करें, व्रत का संकल्ब लें, अगर आप प्रत करना चाहते हैं तो, उसके बाद आशन, गंध, पुष्प, धीप, दूब, फूल, आदि समर्पित करें, पूजा इस्थर परवेदी बनाए, हवन के लिए उसमें अगनी जलाएं, बाद में सारा कुछ पूजा करने के बाद भोग बगरा लगाने के बाद हवन करें, उसमें तेलगी भूरा आदि से हवन मे आहूती दे, आपको छोटा हवन जरूर करना चाहिए, किसी भी पूजा में, उसके बाद आपको हवन समाप्त होने के बाद सच्चे मन से भगवान का ध्यान करें, उनसे छमा याशना करें, उनके सामने अपनी मनों कामनाए, पूर्ण करने के लिए प्रार्थना करें, व्र आपको ये रहेगा, कि उस दिन आपको पीले जो मीठे चावल होते, इससे आनी खीर बना कर आप विश्मजी को भोग लगाएए, मालक्षमी को भोग लगाए, उनको खीर बहुत ही प्री है, तो इससे क्या है, आपको मालक्षमी की असीम फ्रुपा प्राप्त होगी, आपक के दिन जरूर करनी चाहिए ताग कि आपको असीम नयापर कृपा प्राप्त हों तो आप धन की कृपा प्राप्त हो इसके लिए ये चावल का खीर बनाकर माता लश्मी को भोग लाएगा इस चंद्रमा को आपने अरक में डालकर जल में चावल डालकर अरक दे इससे आपको मा करेंगे आपको पता है उसका 32 गुना आपको फल मिलने वाला है तो इस दिन जरूर करें साथ में आप सिव जी को भी एक मुक्टी अक्षा तरपित करें इसके साथ आर्थिक संकर्दूर होगा और सिव जी आपकी पूजा से सिव जी के अगर आप पूजा करते हैं तो सनी भ व्यापार में आपके मंदिया रखी है तो आपको जरूर होगी यहाँ पर आप पूनिमा की रात में आप अपने जहां पर पूजा की उस स्थान पर माता लक्ष्मी के पास गूमती चक्र पूर्ण विधिक के साथ इस्थापित करें ओम श्री नमा की 21 माला का जाब करें पूनिमा के दिन पीपल में जल चड़ाने से मालक्षमी, पितर देव और सनी देव प्रसंद होते हैं, पीपल की जो पूजा होती हैं, उसे मालक्षमी का भिवास होता है, तो मालक्षमी भी प्रसंद होती हैं, और साथ में पितर भी खुश होते हैं, तो उस दिन आप पीपल क पेड को जल जरूर चड़ा हैं और साथ में 11 परिक्रमा उसके साथ लगा हैं बाकि आप जो धीब होता है उसके भी साथ ही आपके पीपल के पेड की आप पूजा उस दिन जरूर करें इससे भी आपको बहुत ही लाब मिलेगा इसके साथ हम इसका महत जान लेते हैं कि मार्ग सीज मा की जो पूनिमत थी है उस पर चंद्रमा को दूद के साथ अर्ग देने पर आपको बहुत ही मानसिक सांती मिलती है साथ ही चंद्रदेव की क्रपासे जीवन में सुक समरधी आती है इस दिन चंद्रोदय के बाद चंद्र सबसे बहुत ही ज़्यादा जरूरी होती हैं तो आप ऐसा जरूर करें मानेता है कि ऐसा करने से सबी कश्ट दूर होते हैं और धन संपलती में व्रध होती हैं तो उस दिन आप पीपल के पेट की पूजा जरूर करें आप उस दिन नारांग की कथा जरूर सुने और साथ में चद्रमा को अरख जरूर दे I hope आपको ये जानकारी पसंद आई होगी मिलते हैं नेक्ट वीडियो